नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Chandni, welcome to health tips. हर दिन खुद को साफ सुथरा रखने और फ्रेश फील करने के लिए हम रोजाना नहाते जरूर है, लेकिन उसी दौरान कुछ ऐसी बातें हैं जो अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं। यही छोटी बातें आगे चलकर हमारे लिए मुश्किलें पैदा कर सकती है। जैसे उदाहरण के तौर पर हम यह ये सकते हैं कि नहाने के दौरान हम केमिकल युक्त साबुन और शैम्पू का लुफाजे इस्तेमाल कर सकते हैं। यह हमारी त्वचा को खराब करने के साथ साथ हमारी हेल्थ के लिए भी खतरनाक है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि यह कैंसर जैसी गंभीर बीमारी को भी जन्म दे सकती है। तो चलिए आपको बताते हैं कि कौन सी चीजें हैं जिनका ध्यान आपको नहाते वक्त रखना चाहिए। पानी का टेम्परेचर।
मौसम के हिसाब से पानी का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा ठंडा या गर्म पानी आपके स्किन को ड्राई कर सकती है। इसलिए ज़्यादा गर्म पानी के इस्तेमाल के बजाय गुनगुना पानी के इस्तेमाल करें। वही ठंडा पानी के इस्तेमाल के बदले नॉर्मल टेम्परेचर वाले पानी का इस्तेमाल करें।
केमिकल युक्त शैम्पू और साबुन ना करें इस्तेमाल।
मार्केट में कई तरह के साबुन उपलब्ध है। वही स्किन केयर प्रोडक्ट की लंबी लिस्ट है कि ये ये इस्तेमाल करने से ये फ़ायदा होगा, जिसे लगाने के बाद स्किन मुलायम और ग्लोइंग हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन स्किन केयर वाले केमिकल प्रोडक्ट में पैराबेन और सल्फेट जैसे केमिकल डाले जाते हैं, जो स्किन के लिए बेहद हानिकारक होता है।
आप कितने घंटे नहाते ये मैटर करता है।
ज़्यादा देर तक बाथरूम में वक्त गुजारना सही नहीं है। ऐसी मिथ है कि हम जितना देर तक नहाएंगे शरीर की गंदगी साफ हो जाएगी। ज़्यादा देर नहाने से सिर्फ स्किन खराब हो जाती है और स्किन संबंधी बीमारी हो जाती है।
टवल को ना रगड़े।
टवल को जोर जोर से स्किन पर ना रगड़े, इससे आपको स्किन संबंधी बीमारी हो सकती है। इसलिए इन छोटी छोटी टिप्स का पालन जरूर करें। धन्यवाद।
इस आर्टिकल में बताई विधि, तरीकों और सुझाव पर अमल करने से पहले डॉक्टर या संबंधित एक्सपर्ट की सलाह जरूर लें। फिर मिलेंगे अगले हेल्थ टिप्स के साथ। धन्यवाद।